दोस्तों, आज की Is Video Me Ham बात करेंगे कि हम पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम का जो है Account Balance व Mini Statement जो है अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा किस तरह से चेक कर सकते हैं। तो मैं इसमें आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊंगा, चाहे आपने पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम में इन्वेस्टमेंट क्यों न कर रखा हो, वीडियो को आप जो है लास्ट तक देख के आसानी से अपने जो है Account Balance यानी आपका कितना रुपये जमा हो गया है और Mini Statement जो है आसानी से चेक करें। तो इसके लिए आप बने रहिए आपके अपने यूट्यूब चैनल Tech Yadav के साथ। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपके पास चाहे फ़ोन हो या लैपटॉप हो, इसमें जो भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हो ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको सर्च बॉक्स में जाके टाइप कर देना है पोस्ट ऑफिस, यानी हमारे को जो है पोस्ट ऑफिस जो है सर्च करके इसको सर्च कर लेना है। यानी सबसे पहले हमारे को जो है पोस्ट ऑफिस की साइट को ओपन करना है। तो इस तरह का पेज आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें जो फर्स्ट में लिंक है government of India department of post, इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करोगे इस तरह का पेज आपके सामने जो है पोस्ट ऑफिस की ऑफिशियल वेबसाइट का आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। तो इस तरह का पेज आ जाएगा। अभी आपको क्या करना है कि पेज को ऊपर की तरफ जो है इस पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और इसमें जो है ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके हम आसानी से जो है पोस्ट ऑफिस का Account Balance वह जो है Mini Statement का पता कर पाएंगे। तो इस तरह से इसमें मेन्यू आ जाएगा। मेन्यू में आपको बैंकिंग एंड रेमिटेंस का जो ऑप्शन दिया हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही फिर इसमें कई सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो अगर आपको और भी ऑप्शन के रिगार्डिंग कोई काम है तो आप उसके ऊपर क्लिक करके और भी अपना जो है काम कर सकते हो। परंतु मेरे को तो Account Balance का पता करना है, तो इसके लिए ई पासबुक का जो ऑप्शन दिया हुआ है आपको ई पासबुक के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा इस तरह आ जाएगा, इसको आपको ओके कर देना है। जैसे ही आपको ओके करोगे, ओके करते ही नेक्स्ट पेज इस तरह से जो है मेरे सामने जो है खुल के शो हो जाएगा। तो आप देख सकते हो इस तरह का पेज आ जाएगा। इस पेज को आपको जो है ऊपर की तरफ जो है स्क्रॉल कर लेना है। तो जैसे ही आप पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करोगे तो पेज को ऊपर की तरफ स्क्रॉल करने पर यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा, click here for P O S B e passbook, यानी जो ये ऑप्शन है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यानी ई पासबुक की फैसिलिटी के द्वारा हम पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम का जो है आसानी से Account Balance व Mini Statement का जो है पता कर पाएंगे कि कितने रुपए जो है मेरे अकाउंट में डिपॉजिट है, और मिनी स्टेट में ये भी शो कर देगा कि कब कब आपने जो है इसमें अमाउंट जो है डिपॉजिट किया है। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते इस तरह का पेज आ जाएगा। इसमें जो है आपको इंटर मोबाइल नंबर और इंटर कैप्चा, यानी आपको जो आपके पोस्ट ऑफिस में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो इंटर करना है, और जो कैप्चा दिया हुआ है ये कैप्चा वाले बॉक्स में कैप्चा इंटर करके और इसको आपको लॉगिन कर देना है। तो मैं ये पूरा प्रोसेस कर लेता हूँ। करने के बाद में जो है इसको लॉगिन कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने लॉगिन किया, लॉगिन करते ही मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ गई है। वो ओटीपी मेरे को यहाँ पर इंटर कर देना है, जो ओटीपी के बॉक्स बने हुए हैं। ये दोस्तों आप ध्यान रखना कि आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ही ओटीपी आएगी, तो आपको जो है वही नंबर इसमें इंटर करें। तो मैंने जो ओटीपी मेरे पास रिसीव हो गई है, ओटीपी मैंने डाल के और आपको इसको पेज को जो है लॉगिन कर देना है। तो मैंने जो है ओटीपी डाल दिया, अभी मैं पेज को सबमिट कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं इसको सबमिट करूँगा, सबमिट करते ही देखो ऑप्शन आ गया P O S B e passbook click here. तो दोस्तों सबसे ज़्यादा मिस्टेक यहीं पर होती है। मेरे पास कमेंट आते हैं कि हमारा जो है आगे का प्रोसेस हो नहीं रहा है। तो क्लिक here के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहीं से जो है नेक्स्ट पेज खुलेगा, उसी के द्वारा हम जो है Account Balance और Mini Statement का पता कर पाएंगे। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। तो क्लिक here के ऑप्शन के ऊपर जैसे ही क्लिक किया, इस तरह का ऑप्शन आ गया। इसमें scheme type, account number, registered mobile number, enter captcha, यानी स्कीम टाइप आपका जो है किस स्कीम में जो है पोस्ट ऑफिस की किस स्कीम में आपका जो है पैसा इन्वेस्टमेंट है, तो यहाँ पर जाके आपको सेलेक्ट कर लेना है। पूरे की पूरी स्कीम यहाँ पर लिस्टेड है। जिस भी स्कीम का आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है उसका Account Balance Mini Statement आप चेक करना पा रहे हो, वो स्कीम को आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो ये, ये स्कीम जो है पोस्ट ऑफिस की शो हो गई। जैसे पोस्ट ऑफिस सेविंग अकाउंट है उसका करना चाहते हो तो फर्स्ट वाले लिंक पर, सेकंड में post of national saving recurring deposit RD है तो इसके ऊपर, national saving time deposit FD है तो इसके ऊपर, national saving monthly income scheme MIS है तो इसके ऊपर, सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम तो इसके ऊपर, यानी आप अगर सीनियर सिटीजन के रिगार्डिंग आपका कोई काम है तो इस स्कीम के यानी इस ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है, तभी आप जो है पता कर पाओगे। यानी जिस भी स्कीम में आपको Account Balance और Mini Statement चेक करना है उसी स्कीम के ऊपर आपको जो है क्लिक कर देना है। इसमें आपको PPF, Sukanya, NSC, किसान विकास पत्र, यानी पोस्ट ऑफिस की जो भी स्कीम है पूरी की पूरी स्कीम यहाँ पर लिस्टेड है। सबसे पहले आपको जिस भी स्कीम में आपने इन्वेस्ट कर रखा है उसका Account Balance व Mini Statement आप चेक करना चाह रहे हो उसके ऊपर आपको क्लिक करके सबसे पहले हमारे को जो है स्कीम को सेलेक्ट करना है। तो जिस भी स्कीम में इन्वेस्ट कर रहे हो वो स्कीम सेलेक्ट करने के बाद आगे का प्रोसीजर करना है। तो मैं इसमें सुकन्या समृद्धि अकाउंट यानी SSA में मैंने भी इसमें इन्वेस्ट कर रखा है तो उसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने स्कीम टाइप में मेरा सेलेक्ट हो गया सुकन्या समृद्धि अकाउंट SSA। इसके बाद में अकाउंट नंबर में आपको जो आपका अकाउंट नंबर है, अकाउंट नंबर आपको पासबुक में लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आपको जो है वहाँ से इसमें अकाउंट नंबर इंटर कर देना है। तो मैं इसमें अकाउंट नंबर अपना इंटर कर देता हूँ। इसके बाद में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर कर देता हूँ और जो कैप्चा दिया हुआ है वो कैप्चा इंटर कर देता हूँ। तो पूरा जो है इसको फॉर्म को आपको फिलअप कर लेना है। तो मैं पूरा के पूरे फॉर्म को फिलअप कर, कर देता हूँ। पूरे के पूरे फॉर्म को फिलअप करने के बाद जो इसमें कंटिन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इसको जो है कंटिन्यू कर देना है। तो मैं इसको जैसे ही कंटिन्यू करूँगा फिर मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, ओटीपी डाल के मेरे को जो वेरीफाई का ऑप्शन दिया वेरीफाई कर देना है। तो दोस्तों मैं जैसे इसको वेरीफाई करूँगा आप देख सकते हो इस यहाँ बैलेंस इंक्वायरी और Mini Statement दो ऑप्शन आ गए। तो इसमें बैलेंस इंक्वायरी पता करना है तो फर्स्ट वाले लिंक पर, Mini Statement अगर आपको चेक करना है तो सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना। तो मैंने इसमें जो है बैलेंस इंक्वायरी वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया। जैसे मैंने क्लिक किया सबसे पहले डेट, अमाउंट और अकाउंट आईडी मेरा का जो है शो कर देगा। तो इस तरह से आप जो है आसानी से अपना किसी भी सेविंग स्कीम का जो है बैलेंस पता कर सकते हो। इसके बाद में अगर आपको Mini Statement पता करना है तो जो Mini Statement का ऑप्शन है सेकंड वाला, इसके ऊपर आप जो है क्लिक करके अपना Mini Statement का भी पता कर सकते हो। तो दोस्तों ये था मेरा Post Office Saving Schemes के रिगार्डिंग छोटा सा वीडियो। इसके रिगार्डिंग आपको किसी भी प्रकार की कोई भी Query हो Comment Box में ज़रूर लिखें, मैं जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, thank you. दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें व मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video again. Thank.